अजी सुनते हो, किचन का सारा काम खत्म हुआ कि नहीं?
देखो, लड़ाई झगड़ा करके अब बाद में मुझसे रूठ कर। जो तुम मुझसे काम कराती हो ना, ये गलत बात है। देखो मेरा मुँह कितना सूजा हुआ है। तुम्हारी मार से मेरे गाल पर इतनी ज़ोर से चोट आई है।
पहले तो मुझे ये बताओ कि तुम्हारे पास कोई सबूत है कि मैंने तुम्हें मारा है? बोलो।
अच्छा तो अब मैं सबूत इकट्ठा करूँ तुम्हारे खिलाफ। मेरे इतने बुरे दिन नहीं आए कि सारा काम धंधा छोड़कर तेरे पीछे लग जाऊँ। समझी? हम्म, कर दिया मैंने सारा किचन का काम। ये बर्तन पड़े हैं, ये धो लेना। ठीक है, और मुझसे तो उम्मीद करना मत कि मैं धोऊँगा। अरे अब इतना मुँह लटका के क्यों खड़ी है? मैंने खाली बर्तन मारने के लिए ही तो कहा है।
तुम वही आदमी हो ना जिससे मैंने शादी की थी।
मैं कुछ समझा नहीं।
मैंने जिस आदमी से शादी की थी ना, वो मुझसे कभी काम नहीं कराता था।
अच्छा तो क्या करवाया करता था?
वो मुझे फूल की तरह रखता था, फूल की तरह, समझे? तुम तो मुझसे बर्तन मंजवाते हो, खाना बनवाते हो, ये नहीं कि एक नौकरानी ला कर रख दो।
इतनी मार खाने के बाद भी तुझे नौकरानी की ज़रूरत है। मतलब मार खाने के बाद तो सारा काम तो मुझसे करवा लेती है, और फिर भी नौकरानी की ज़रूरत है। नौकरानी के अंडे देगी यहाँ आकर।
जितना कहा है उतना करो, मेरे लिए एक नौकरानी ढूंढ के ले आओ, ताकि मुझे बार बार ये सब नौटंकी ना करनी पड़े। अरे इतना करके तो भगवान को भी पता चल जाता कि मैं क्यों कर रही हूँ। तुम तो इंसान होके भी नहीं समझ पाए।
हम्म। मुझे समझ नहीं आ रहा कि तू मेरी बेइज्जती कर रही है कि तारीफ़ कर रही है। जो जो बोलना है खुल के बोलना।
काम पर जाना है कि पोछा भी लगाना है तुमको?
अरे बाप रे।
चलो अच्छा है, चले गए, वरना अभी पोछा भी लगाना पड़ जाता। हम्म, आए मुझसे टक्कर लेने वाले।
आज तो बेटा भाग भाग के घर जाना पड़ेगा। उस चुड़ैल का कोई भरोसा नहीं कि मेरे लिए तैयार खड़ी हो। चुपचाप जाकर किचन में छुप जाऊँगा। अब खाना वाना खाकर आराम से बेडरूम में आ जाऊँगा। इससे मैं दिखूँगा भी नहीं और मेरा पेट भी भर जाएगा। फिर मैं सुबह ही दर्शन दूँगा उस चुड़ैल को।
ला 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 ला।
हाय राम।